हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Important questions के बारे में। चैप्टर है अपना chapter second of class 12 history, that is political and economic history, how inscriptions tell a story. Okay, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, 3 एंड 8 मार्क्स जो Important questions हैं उनको देखेंगे। ओके, सो आइए गाइस शुरुआत करते हैं। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, Important questions करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैं यहाँ पर आपको खाली क्वेश्चंस दिखाऊंगा, कितने मार्क्स के क्वेश्चंस देखेंगे, 3 एंड 8 मार्क्स के, और जो एमसीक्यूज है वो हम कवर कर चुके हैं ऑलरेडी। ओके, तो यहाँ पर जो भी, अ, Important questions हैं उनके आंसर्स मैं प्रोवाइड नहीं कर सकता क्योंकि मैंने जो है बहुत इंपॉर्टेंट पीडीएफ बना रखी है। ओके, नोट्स की पीडीएफ है, वहाँ पर आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। ओके, बहुत एकदम ईजी लैंग्वेज में पीडीएफ है। ओके, नोट्स की है वो, मैं आपको कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। सो, पहले हम देख रहे हैं 3 मार्क्स Important questions. ओके, 3 मार्क्स फिर 8 मार्क्स। पहला क्वेश्चन अपना है 3 मार्क्स का, why was James, James Prinsep contribution considered as the historic development in the Indian epigraphy. तो जो इस क्वेश्चन का मतलब यह है कि जो जेम्स प्रिंसेप थे ना, एक हमारे हिस्टोरियन, ओके, जिन्होंने क्या किया था, उनका जो कंट्रीब्यूशन है वो क्यों हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट माना जाता है हमारी एपिग्राफी में। एपिग्राफी का मतलब हमारी जो भी इंस्क्रिप्शन की स्टडी होती है उसमें इतना इंपॉर्टेंट क्यों माना जाता है, क्योंकि उन्होंने हमारे जो भी बहुत बड़े-बड़े किंगडम थे ना, जैसे कि अशोका, मौर्यन एम्पायर, उन सब के बारे में जो भी इंस्क्रिप्शन हमें मिले थे उनको डेसिफर्ड किया था, उनका मीनिंग निकाला था और ये बताया था ना उन्होंने कि वहाँ पर एक समय था, वहाँ पर ये किंगडम डेवलप होता था, उसका इंपॉर्टेंट रूलर था अशोका। ओके, मौर्यन एम्पायर बहुत इंपॉर्टेंट एक एम्पायर था, ठीक है, इसलिए माना जाता है इनका कॉन्ट्रीब्यूशन। तो आपको 3 पॉइंट्स में, 4 पॉइंट्स में, 3 पॉइंट्स में लिखना है। सेकंड यहाँ पर पूछ रहे हैं what do you know about Ashoka Dhamma and Dhamma Mahamattas. तो यहाँ पर मेनली क्वेश्चंस आते हैं इस चैप्टर में मौर्य एम्पायर के बारे में और गुप्ता एम्पायर के बारे में, कुछ ट्रेड के बारे में और एग्रीकल्चर वगैरह के बारे में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है क्वेश्चन ने पूछा कि जो अशोका का धम्मा के बारे में आप क्या जानते हैं और धम्मा महामत्ता के बारे में क्या जानते हैं। तो धम्मा क्या था, धम्मा क्या था, एक इंस्क्रिप्शन था जिसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे थे, ठीक है। और धम्मा महामत्ता वो लोग थे जो इस इंस्क्रिप्शन को फैलाएंगे कि ये क्या इंस्क्रिप्शन है, इसके बारे में क्या क्या है, कि लोगों की जो है रिस्पेक्ट करनी चाहिए, स्लेव्स को काइंडली ट्रीट करना चाहिए, ब्राह्मण्स की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो जो धम्मा है वो धम्मा तो इंस्क्रिप्शन हो गया, और धम्मा महामत्ता उसको फैलाने वाले कुछ लोग थे जो कि अपॉइंट किया था अशोका ने। तो जो थर्ड क्वेश्चन है वो है Magadh. Magadh become, how did Magadh become the most powerful between 6 to 4 century BCE, give reasons. तो मगध क्या था, एक महाजनपद था, मतलब स्टेट था, ओके, जो आज का बिहार है और झारखंड मिलाकर के है। तो वो इतना पावरफुल क्यों महाजनपद बना between 6 to 4 century BCE। तो वहाँ पर रीजंस, ये सब रीजंस थे कि एग्रीकल्चर माइंस बहुत अच्छी थी, मतलब एग्रीकल्चर वहाँ पर अच्छा था, ठीक है, गंगा वहाँ पर रिवर वैली थी, वहाँ पर कम्युनिकेशन हो पाता था, ठीक है।
आयरन माइंस थी, एलिफेंट बहुत ज़्यादा मिल जाया करते थे, इंपॉर्टेंट कंपोनेंट थे आर्मी की, तो कुछ रीजंस थे जिनकी वजह से पावरफुल था, तो आपको रीजंस लिखने हैं पॉइंट में। फोर्थ है यहाँ पर state any three limitations of inscription evidence. तो जो भी इंस्क्रिप्शन हिस्टोरियन को मिलते हैं उससे कुछ एविडेंस हो लिमिटेशंस होती हैं, ठीक है। तो क्या लिमिटेशंस होती हैं, कुछ हमको आधा मिलेगा, किसमें सिम्बल्स वगैरह होते हैं उनका मीनिंग निकाल, निकाल नहीं पाते हैं हिस्टोरियंस, ठीक है। और वहाँ पर कुछ जो है सिम्बल्स वगैरह होते हैं उनका मीनिंग नहीं हो पाता है, ठीक है। और वहाँ पर जो है कुछ जो लेटर्स है फेंटेड होते हैं, धुंधले होते हैं, देख नहीं पाते। तो कुछ एविडेंसेस हैं, मैंने अपनी वीडियो में आपको बताए थे, वही लिखने हैं। तो उसके बाद यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन है, mention any three features of the administration system of Mauryan empire. Mauryan empire का जो भी एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड सिस्टम था वो लिखना है। यहाँ पर जो भी तक्षशिला, उज्जैन वगैरह, ये स्वर्णागिरी वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल सेंटर्स थे, इन सब के बारे में, ठीक है। How did Kushans ruler call themselves with high status. तो कुशंस क्या था, कुशन रूलर एक किंगडम है, जैसे मौर्यन एम्पायर है वैसे ही। तो वो किस तरह से अपने आप को हाई स्टेटस दे रखा था, तो दे रखा था सन ऑफ गॉड, ठीक है। और क्यों दिया था, क्योंकि वो इंस्पायर्ड थे by the, uh, Chinese rulers who called them, who called themselves as son of heaven, ठीक है। सेवंथ यहाँ पर क्वेश्चन है, how, uh, what do you mean by numismatics, how has the study of coins help to reconstruct the commercial trade. तो ये एट मार्क्स में ही पूछ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये है ना, जो न्यूमिस्मेटिक है वो क्या है, न्यूमिस्मेटिक्स कॉइन की स्टडी होती है, ठीक है, जो हिस्टोरियन वगैरह करते हैं। How has the study of coins help to reconstruct the commercial trade, की जो कॉइन की जो स्टडी है ना वो कैसे हेल्प करती है कमर्शियल ट्रेड के बारे में फाइंड करने में। तो हम यहाँ पर हमने देखा था कि, अ, जो चैप्टर सेकंड के अंदर हमारा जब जो भी हमें वहाँ पर कॉइन्स वगैरह मिले हैं ना, उसके बेसिस पे हिस्टोरियन ने ये देखा था कि आपस में चीज़ों को एक्सचेंज किया जाता था आपस में, ठीक है, इसलिए यहाँ पर वहाँ पर हमें कॉइन्स मिले हैं जिससे हमें पता, पता चलता है ट्रेड के बारे में। सो ये तो थे हमारे थ्री, थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस, ये एट मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ज़्यादा नहीं है, एट मार्क्स के क्वेश्चंस तीन है ओनली। लेकिन अगर आपको और अच्छे से करना है तो आप जो भी एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं ना उनको एक बार रीड कर लेना। पहला यहाँ पर एट मार्क्स का है, explain the agricultural practices followed by cultivators to increase productivity from 600 to 600, मतलब बीसी से लेकर सीई तक। तो वहाँ पर एग्रीकल्चर को लेकर के वहाँ पर कौन-कौन से जो है प्रिकॉशंस लिए गए थे फार्मर्स के द्वारा प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, वो बताने हैं। तो ट्रांसप्लांटेशन होता था, उन्होंने अपने फ्लो को चेंज कर दिया था, मतलब पहले जो मशीन वगैरह, मतलब मशीन्स तो नहीं, पहले हाथ से करते थे उसको एक, तो उन्होंने फ्लो में कन्वर्ट कर दिया था, ठीक है। और वहाँ पर डिफरेंट इरीगेशंस वगैरह उन्होंने जो है बहुत सारे, अ, वेल्स वगैरह जो है डिग किए थे, उसकी वजह से यहाँ पर क्या होता था, इसकी वजह से प्रोडक्टिविटी बढ़ना जो है बढ़ना शुरू हो गई एग्रीकल्चर में, ठीक है। तो इसमें पूरा आपको एक्सप्लेन करना है एग्रीकल्चर के बारे में सारा, मतलब एट टू टेन पॉइंट्स यहाँ पर लिखने हैं।
तो सेकंड में आपको क्या करना है, describe the economic and social conditions of the people living in rural areas from 600 BCE to 600 CE। तो इस पार्ट, इस क्वेश्चन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेना, फोर फोर, एक में बताना इकोनॉमिक कंडीशन, एक में सोशल कंडीशंस। तो जो इकोनॉमिक कंडीशंस में यहाँ पर क्या आता कि जो main occupation was the agriculture, people use to do agriculture, okay, and trade, and we came to know from the numismatic study of coins. And in the social category हम यहाँ पर देखेंगे वहाँ पर काइंड ऑफ मैरिजेस कौन कौन सी थी, ठीक है, वहाँ पर, अ, फीमेल को अलाउ था प्रॉपर्टी लेने के लिए, जेंडर मतलब लेकर के क्या क्या वहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशंस थे। तो जो सोशल के बारे में आप थर्ड चैप्टर में भी काफ़ी पढ़ोगे, उसकी हेल्प लेकर भी यहाँ पर आप लिख सकते हो सोशल के बारे में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन जो है 8 मार्क्स का, explain the features of Mauryan empire. वहाँ पर हमने 3 मार्क्स में देखा था फीचर्स बताने मौर्यन एम्पायर के एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम के, ठीक है। यहाँ पर सारे पूछ रहे हैं, चाणक्य के बारे में बताओगे, अशोका के बारे में, धम्मा महामता, ठीक है, सारे पॉलिटिकल सेंटर्स के बारे में, कौन कौन सी कमिटीज थी, मेगास्थनीज में लिखी हुई है सब कमिटीज कौन कौन सी थी, जो एलिफेंट के बारे में सब बताना है पूरा एट में आप एकदम झमाझम पूरा बता सकते हो उसके बारे में, ठीक है, क्या क्या था, मतलब मौर्यन एम्पायर के बारे में तो काफ़ी कुछ आता है, ठीक है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हो। सो गाइज ये सारे क्वेश्चंस थे, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना, ठीक है, चैनल को जो है शेयर कर देना। Thanks for watching this video.